Dainik State Samachar से हम आपको बताएं, आज हम नगरोटा में हैं, पंजग्राई गौशाला में, और ये नई गौशाला बनी हुई है। इस गौशाला के ब- को भी दिखाएंगे। ये देखें, पीछे एक गाय भी हमें यहाँ पर दिख रही है। लेकिन एक डिजीज, एक वायरस जो है वो बड़ी तेजी से गाय को, पशुओं को अपनी चपेट में ले रहा है। और कृष्ण जन्माष्टमी के दिन हमने ये आपको खबर बताई थी। जब ये खबर बताई थी तो उसके बाद असर ये हुआ कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो हरकत में आई है। जगह जगह पर जाकर पशुओं को देखा जा रहा है, गायों को देखा जा रहा है। तब हमने आपको यह भी बताया था कि भगवान कृष्ण ने ही गाय को माता का दर्जा दिया और उसके बाद हिंदू धर्म में जितने भी लोग हैं वो गाय को माता ही मानते हैं, उनकी पूजा अर्चना भी करते हैं, उनके दूध का सेवन भी करते हैं। और तब एक प्रश्न भी सामने आया था कि क्या उनका दूध पीने से, गाय का, क्योंकि गाय बीमार है तो उस गाय का दूध पीने से क्या जो लोग उस दूध को पी रहे हैं, उसका सेवन कर रहे हैं, वो भी बीमार होंगे या क्या होगा? ये प्रश्न हमने रेज किया था। उसके बाद इसकी जानकारियां भी आई कि दूध पीने से कोई परेशानी है। लेकिन आज आपको गौ, गौशाला के भी दर्शन कराएंगे, नई गौशाला है, और बात करने की कोशिश करेंगे और दिखाएंगे कि गाय जो है वो किस, कितनी यहाँ पर बीमार है, आ, क्या यहाँ पर इनको क्या क्या समस्या आ रही है। ये पहले आप ये गौशाला देखें, देखें गायें देखें कितनी सुंदर सुंदर गायें हैं यहाँ पर। और ये इसका उद्घाटन कब हुआ वो हम आपको थोड़ा सा दिखाते हैं। ये है सात तारीख को, सात तारीख को इसका उद्घाटन हुआ है, उद्घाटन हुआ है सात जुलाई को, यानी कि पिछले मंथ इसका उद्घाटन हुआ। ये काफ़ी बड़ी गौशाला है, नई गौशाला है। पूरा अगर घूम के देखें, सामने जो आपको दिख रहा है वहाँ पर भी काफ़ी सारी गायें हैं, वहाँ पर भी हैं। और इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पर भी हैं। यहाँ पर कौशल शर्मा हैं, इनसे भी बात करेंगे, लेकिन पहले आप गायें देखिए। ये देखिए, ये गायें हैं और जो बीमार गायें हैं वो भी हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। बीमार गाय जो हैं, अच्छा बीमार बीमार गाय का बीमार गाय हैं वो वो दिखाने की कोशिश करेंगे हम आपको। ये देखें, काफ़ी अच्छी ये गौशाला बनाई गई है। और ये तब गौशाला बनी जब हमने आपको एक बन टोल प्लाजा से खबर दिखाई थी। यहाँ पर हमने आपको ये बताया था कि पशु तस्कर जो हैं वो पशु तस्कर जो हैं उनको रोकने का प्रयत्न जो है वो किया जा रहा है, लेकिन जो पशु पकड़े जाते हैं, जो गाय पकड़ी जाती है, उनको रखा कहाँ जाए? तब ये प्रश्न हमने रेज किया था। उसके बाद गौशाला जो है वो नई गौशाला की बातें चली थी कि रिसोर्सेज वाली गौशालाएं बननी चाहिए। ये गौशाला जो है वो नई बनी है, अब रिसोर्सेज वाली है, कौन सी है ये कौशल शर्मा जो है वो बताएंगे। ये ये आ, ये लें आप बताएँ बताएँ।
वो देखिए इसको है गले में।
हाँ।
नमस्कार सर, गौ माता की जय। जैसे कि आप जानते हैं कि सारा सिस्टम कैसे चला, क्या क्या हुआ, वो तो आप सब जानते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि एक आपका ही चैनल था जो रात को हाईवे पे आता था और सच को दिखाने की कोशिश करता था। चलो वो सारी बात हम छोड़ेंगे। अभी हमारा जो मेन मकसद है कि जो गौ माता के ऊपर जो ये एक वायरल क्रिएट हो गया है, जो गौ माता के ऊपर जैसे छोटे दाने टाइप हो गए, देखो उसके गले में, तो ये जो चीज़ें हैं ये काफ़ी गाय को हो चुकी हैं ऑल ओवर। हम जे की बात करेंगे, काफ़ी दिखाई दिखाइए सर, ये ये गाड़ी का इधर से ये इस तरह के वायरल हमें सिम्टम्स मिलते हैं गाय के ऊपर, ऐसे फोटो अभी देखिए। तो अभी मैंने फ़ोन किया डॉक्टरों के, डॉक्टर साहब को फ़ोन किया, टीम भेज रहे हैं पूरी प्रॉपर ढंग से। लेकिन मैं आपके माध्यम से एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि जो ये वायरल है ये किसी को भी मालूम है ये है क्या है। जैसे कोरोना है, आपने देखा कि उन्होंने एक वैक्सीन बनाई, वैक्सीन भी लगी, उसके बाद भी लोग कोरोना से कोरोना से मर चुके हैं। ये वैसे ही है, अभी तक इसका कोई जांच नहीं है। जो डॉक्टर जो इसको जो ट्रीटमेंट दे रहे हैं वो क्या दे रहे हैं, जैसे बुखार का हो गया, पेन किलर हो गया, एंटीबायोटिक हो गया, तो ये उनको मालूम नहीं है कि क्या वायरल है। आपके चैनल से मैं एक चीज़ और क्लियर करना चाहता हूँ कि जिस गाय को ये वायरल हो जाए, कोई भी इंसान इसका दूध ना पिए कि इस, ये क्या इफेक्ट करे, क्या रिएक्शन करेगा, ये किसी को मालूम नहीं है। और आप लोग कहते हैं डॉक्टर बोलते हैं पी लो, डॉक्टरों को पता है, पहले बताया मुझे बीमारी है क्या। मैं उनसे जानना चाहता हूँ क्या कोई सर्च किया था, रिसर्च किया था इस पर ये है क्या, ये किसी को नहीं मालूम है। और मैं ये मैं ये चाहता हूँ कि जिस जिस गाय को ये वायरल हो जाए तो कृपा करके उसका दूध बिल्कुल सेवन ना करें और अपनी गाय को जो देसी टोटके और जो डॉक्टर प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे फीवर का हो गया, एंटीबायोटिक हो गया या पेन किलर हो गया, ये चीज़ देनी चाहिए। एक ये सिर्फ एक क्या है, हौसला है। हम सिर्फ एक हौसला दे सकते हैं कि ये करो। ये सेम सिम्टम है कि जो ये वायरल है इसको अभी तक नहीं पता कर पाए ये क्या वायरल है, इसकी जो सर्च जारी है अभी तक पता नहीं लग पाया किसी को भी। लेकिन अपने घर के अंदर आपने घर में गाय रखी है, उसे डरने की जरूरत भी नहीं है। प्रॉपर जैसे कोई नीम का बता रहा है, कोई फटकरी का बता रहा है, कोई इंजेक्शन बता रहा है, ये चीज़ें सारी करनी चाहिए।
अभी इसका कोई इलाज आया?
ये तो खाली एक प्रोपेगेंडा है, एक ह्यूमर फैलाया है, डॉक्टर साहब ने कहा इंजेक्शन लगा दो। इंजेक्शन पढ़ो क्या है, क्या एंटीबायोटिक, बुखार, पेन किलर, इसका जो जो ये वायरल है इसका अभी तक पता नहीं चला ये है क्या, ये किसी को नहीं मालूम है है क्या ये।
हम्म, ये पहली बार हुआ है।
तो मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा, एक वेट कीजिए। इसमें ये तो पहली बार ही हुआ और मेरा ये मानना है जो ये सिम्टम है कि जो ये वायरल, ये जो मेरा ये जो ये लंपी बीमारी है ना, इसके अलग अलग टिप्पणी हो रही है, अलग अलग बंदे अपने विचार दे रहे हैं। कोई कहता है ये लगाओ ठीक हो जाएगा, कोई कहता है ये लगाओ ठीक हो, लेकिन आज तक अब इसको आए हुए डेढ़ दो महीने हुए हैं, तो ये कैसे पता चला कि बीमारी है क्या? तो ह्यूमर में ना जाएं, इतनी डरने की बात भी नहीं है कि आप गाय की सेवा ना करें। मेरा ये मानना है, मेरी सोच ये कहती है, जैसे कोरोना की महामारी हुई थी इंसानों के प्रति, तो ये जो गाय, जो ये सृष्टि है, ये सृष्टि जो है गौ माता ने रचाई थी। गौ माता ने सृष्टि को बचाने के लिए ये सारा जो वायरल फैला है, इन्होंने अपने पे ले लिया है। अभी भी लोगों को समझना चाहिए, सनातन धर्म में जो गौ है, ये माता है, इसमें तैतीस कोटि तैतीस कोटि देवी देवता पाए जाते हैं। ये समझने की बात है। लोग अभी भी डरते हैं, डरना चाहिए भगवान से, ये साक्षात भगवान हैं। तो इसका प्रॉपर जिसको जो जो लगता है कि कोई नीम दे रहा है, कोई फटकरी दे रहा है, कोई डॉक्टर की सलाह से जो मेडिसिन दे रहा है, देनी चाहिए।
डॉक्टर आ रहे हैं चेक करने?
अभी आ रहे हैं, अभी आ रहे हैं, विद इन मिनट्स आ रहे हैं, मैं बोल दिया आ रहे हैं। तो इधर
वैसे वैसे आ रहे हैं, रूटीन में आ रहे हैं कि आज आपने बुलाया तब आ रहे हैं?
नहीं, ऐसे दूसरे तीसरे दिन आते हैं यहाँ पे चेकिंग करने के लिए जी। किसी को इंजेक्शन की जरूरत है, किसी को एंटीबायोटिक की जरूरत है, किसी को फीवर है, तो ट्रीटमेंट कर रहे हैं। लेकिन इसका अभी तक पता नहीं चला ये है क्या, तो वो थोड़ा सा अभी जारी है, देखते हैं क्या करते हैं इसके। ये तो काफ़ी फैल चुकी है, तो अब ये बेजुबान है, गौ माता बोल तो सकते हैं। देखिए आप इसको ही थोड़ा शुरू हो गए हैं।
ये मारता तो नहीं?
नहीं, मारते नहीं, ये मारते नहीं, मारने वाले वो है, ये ये रात को आए हैं बागीपुर थाने से।
ये ज्यादातर बीमार है। अच्छा।
ये वो वाले सतारह हैं, इनमें तीन चार हैं जो हमारे पास ऑलरेडी जो हमारी गौशाला में गाय हैं, उसमें से एक दो गाय बीमार हुई हैं अभी, तो टीम मैंने बुला ली, अभी आ रही है, पूरा उसको ट्रीटमेंट करेंगे, उनको हम अलग कर देंगे, उनका पानी अलग करेंगे, उनका खाना पीना अलग कर देंगे।
अच्छा, कितनी गाय यहाँ बीमार होंगी?
लगभग जो रात को आई हैं इनमें से तीन बीमार हैं, जो हमारी पहली थी उसमें तीन बीमार हुई हैं।
ये मारेगी?
तीन या चार होंगी हमारे जो पहली में से।
ये मारेंगी?
नहीं, ऐसे खेल रही है, अब, अब, अब पहली बार आए तभी ऐसे करिए, खेलती है ये ये खेल रही है, मारती नहीं, खाती है। ऐसे करने से बंदे के कई पाप उतर जाते हैं। लोगों को समझना चाहिए गौ माता है। लेकिन
हाँ, कई बार ऐसा भी सुनने में आया कि पीठ पर हाथ फेरने से
बीपी, शुगर, ये सारी चीजें कंट्रोल होती हैं, ये फैक्ट है, ये हकीकत है।
अच्छा।
ये हमारे जो पुराने बुजुर्ग होते हैं, अभी तो बीमारी नहीं होती थी। आजकल तो गाय रोडों पे होती है, लोग जाते हैं इग्नोर करके निकल जाते हैं, कुत्ते डर डर के घर में रखे हैं, एसी में रखे हैं। नहीं, गौ माता का नहीं, दूध पीना गाय का है, लेकिन गाय घर में नहीं रखनी है।
ये, ये भी बीमार है?
हाँ, ये बीमार है, ये रात को आई है।
ये ये देखें आपके, ये इस गाय के ऊपर कितने बड़े बड़े ऐसे फोड़े जैसे बने हुए हैं, ये फोड़े हैं?
हाँ, ये फो, फोड़े टाइप होते हैं, ऐसे बस ऐसे बनेंगे, इनकी ये निशानी यही है, ये फोड़े बनते जाएंगे पूरे शरीर में।
अच्छा, तो कोई आप एडमिनिस्ट्रेशन से कोई अपील करना चाहेंगे?
मेरी यही अपील है एडमिनिस्ट्रेशन से, गवर्नर साहब से, कि थोड़ा सा ध्यान, ये मंदिरों का शहर है, जे एंड के स्टेट जो हमारी स्टेट है ना, इसको मंदिरों के शहर से नाम से जाना जाता है। यहाँ देखो सामने वहाँ वैष्णो, वहाँ वैष्णो देवी जी की पहाड़ी है, तो यहाँ श्रद्धालु देश भर से, दुनिया भर से आते हैं। तो थोड़ा सा जो मान सम्मान गौ माता के प्रति होना चाहिए, ये आपके माध्यम से मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ गवर्नर साहब को कि थोड़ा सा ध्यान जो गौ माता के प्रति लगाएं। ये मंदिरों का शहर है, गाय माता है, थोड़ा सा। लेकिन एक ये बात आपके चैनल से एक और कहना चाहता हूँ, जो ये तस्करी है, जो तस्करी है ये मेरी कैलकुलेशन है, जो पर पर डे जो तस्करी गौ की होती है वो डेढ़ सौ ढाई सौ ट्रक की होती है और जो पकड़े जाते हैं पाँच छः ट्रक होते हैं। इसमें ये नहीं है कि पुलिस में कोई कमी है या पुलिस जान के नहीं कर रही। समस्या सबसे बड़ी यही है कि आप आप आ भी जाइए जजकोली वहाँ सौ गाय थाने के अंदर है। आप घगवाल जाइए, हज़ार से ऊपर गाय है। मक्की जब तक जब तक आम सामाजिक लोग गाय के साथ नहीं जुड़ेंगे, हर पंचायत, हर वार्ड, हर एरिया में गौशाला नहीं खुलेगी, लोग जागरूक नहीं होंगे, अकेली सरकार भी गौशाला नहीं चला सकती है जब तक आम लोग नहीं जुड़ेंगे। आपके माध्यम से अपील है, हाथ जोड़ के विनती है, बढ़ चढ़ के आगे आए, कल युग का दौर है और गौ माता ही नहीं आपकी जो बैतरनी नदी को पार करना है, इस चीज को समझिए। बैतरनी नदी गौ माता ही पार कराएगी। मरने के टाइम भी लोग कहते हैं गाय मनसाई जी, गाय मनसाई।
नदी क्या होती है?
बैतरनी नदी मरने के बाद ना हमारे जो कर्म होते हैं, कर्मों के हिसाब से अगर आपने अच्छे कर्म किए तो गौ माता उस नदी से पार करती है, नहीं तो वहीं डूब जाते हैं। ये हमारे गरुड़ पुराण में लिखा हुआ है। एक तेरह तेरहवा अध्याय आता है उसमें कि जो मरने के बाद भी हमें जब तीस तेरहवीं जो गांव से निकलना पड़ता ना, वो एक बैतरनी नदी आ जाती है, उसको पार गौ माता अपनी पूंछ पूंछ से लेके पार जाती है, अगर अच्छे कर्म किए हों तो। तमाम जो लीडर मैंने देखे गौ माता की जय ऐसे पड़के लगाए, तिलक लगा दिए, बाकी अपने मज़े को भी खराब कर रहे हैं, उनसे हाथ जोड़ के विनती है, बढ़ चढ़ के आगे आए, गौ माता की सेवा करें और हर पंच हर एक पंचायत में, हर एक वार्ड में छोटी छोटी गौशाला खोली जाए, लोगों को जागरूक किया जाए। एक
जो हमने खबर की थी उसके बाद कितनी गौशाला खुली?
जो आपने खबर की थी उसमें ये हुआ कि जो इसका जो अभी जो टर्न ओवर अगस्त तक था कि इसके अगस्त के बाद ये गौशाला खुलेगी। आपकी चैनल के बाद मई जून में, जुलाई में शायद हम यहाँ अंदर एंटर कर चुके थे। थोड़ा सा एक प्रेशर बन जाता है। दूसरा हमने काफ़ी फोर्स किया एडमिनिस्ट्रेशन को आपकी खबर के और हमारे जोर से, तो थोड़ा सा वो मोटिवेट हुए, उन्होंने हमें जगह दे दी रखने के लिए। नहीं तो ये बेचारे भी आज डूब गई होती है। आपने देखा जब पीछे बारिशें आई तो वहाँ छः छः फुट पानी हो चुका था गाड़ीगढ़ में। तो अच्छी बात है, मैं चाहता हूँ हर एक बंदा जागरूक होना चाहिए गौ माता के प्रति।
को, कोई आप अपील अपील करना चाहेंगे?
अपील यही है, देखो हाथ दोनों जोड़ के कह रहा हूँ, दिल से कहो गौ माता की जय है। तैतीस कोटि देवी देवता विराजमान हैं, इनकी इज्जत करो। लोग देखता हूँ सुबह गाय डस्टबिन यूज करी है, इग्नोर कर निकल जाते हैं, आप रास्ते में चलते थे फुलका दे देते हैं तो वो उल्टा पाव लगता है।
दो एक बात आपने कही कि डॉक्टर जो हैं जो भी राय अभी दे रहे हैं, कोई क्योंकि इसकी कोई वैक्सीन नहीं है, तो वो जो भी राय दे रही हैं आप उसे फॉलो ज़रूर करें, लेकिन वो दूध के लिए कह रहे हैं कि दूध जो है वो आप पिए, कोई आपको इससे कोई
नहीं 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 नहीं, दूध बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि डॉक्टर क्या, डॉक्टर ने कोई सर्च किया क्या?
ये आपको किसने बताया नहीं पीना?
ये मैं सुनता हूँ।
कहाँ सुना आपने?
नहीं, ये सुनता हूँ, ये तो ये तो हमें पता होना चाहिए, इतनी नॉलेज होनी चाहिए। मेरी उम्र बतालीस साल हो गई है, इतनी समझ तो होनी चाहिए।
हाँ हाँ।
अगर एक अगर एक माँ बीमार होती है तो डॉक्टर बोलता है बच्चे को अपने फीड नहीं देना। एक मदर, ये भी मदर है हमारी, अगर ये बीमार हो जाती है इसका ट्रीटमेंट करवाओ प्रॉपर, ठीक हो तो पियो, इसमें मनाही नहीं है। लेकिन अगर जिसको वायरल हो चुका है अगर उसका दूध पीते तो उसका रिएक्शन हंड्रेड परसेंट हो सकता है।
चलो, कोई अपील करना चाहेंगे आप?
अपील यही बात से मैं कहता हूँ गवर्नर साहब से कि ये मंदिरों का शहर है, बहुत खूबसूरत हमारा ये जे के स्टेट थी, एक रियासत थी, और हमारे महाराजा जी ने इसको हिंदुस्तान के साथ जोड़ा था, तिरंगा झंडा हाथ में दिया था, और हम फख्र से कहते हैं कि हम इंडियन हैं। लेकिन थोड़ा सा जैसे वो राजपूत सभा ने एक धरना रखा है, देखो उसके ऊपर गवर्नमेंट ने क्या क्या कर दिया। मगर ये आज आज का वो टाइम है, हर एक वर्ग के लोग, हर एक जाति के लोग, हर एक कम्युनिटी के लोग हाईवे के ऊपर हैं, रोडों के ऊपर हैं, बड़ी बुरी कंडीशन है। हम मानते हैं कि ये जो लोग हैं, ये लोग पहली सरकारों ने लगाए हैं, लेकिन ये अभी तो मौके के बाद तो आपको इनको लोगों को समझा, इनको कहीं ना कहीं आपको एडजस्ट करना पड़ेगा।
नहीं, मैं मैं आपको आज अच्छी बातें हो रही हैं तो एक बात ज़रूर कहूँगा, किए हुए कर्मों का फल सबको भोगना पड़ता है।
जी।
और आपको लगता है समाज में लोगों, जितने भी लोग हैं, क्योंकि ये सब फंस गए हैं, ट्रैप नहीं हुए हैं।
नहीं, मैं, मैंने, मैं ये मैं ये सुनता हूँ कि कुछ बातें बीजेपी सही ठीक कहती है कि भाई जब ये लोग डेली वेजर लगे थे तो एक घर एक घर मंत्री के एमएलए के या किसी चेयरमैन के घर में दस दस लोग एसपीओ लगाए होते हैं डेली वेजर तो वो भी गलत बात है ना।
हम्म।
अगर नमक सैलरी सरकार से लेनी है तो काम सरकार का करना है, ना कि किसी घर में जाके बर्तन साफ़ करने हैं।
ये सब लोगों ने कानून का और चीज़ों का, लोगों का भी मजाक ही उड़ाया है।
तो ये कुछ आप, अगर मैं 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 एग्जांपल बताता हूँ, जैसे सपोज़ कर लो, हम पीएचई की बात करते हैं, अगर इसमें सपोज़ करो चालीस हज़ार डेली वेजर लगा है, चालीस का चालीस का चालीस हज़ार डेली वेजर वाटर वर्क्स में नहीं लगा हुआ, इन लोगों ने अपने घरों में यूज़ किए हुए हैं।
हम्म।
तो वो उस चीज़ की वेरिफिकेशन होनी चाहिए। जो लोग काम कर रहे हैं पीएचई का, उनको तो मैं कहता हूँ कि ऑन the spot permanent करना चाहिए। जो लोग किसी के घर में हैं तो उनको जो सरकार करेगी उससे हम भी एग्री हैं, लेकिन जो लोग काम करते हैं इनको जल्द से जल्द परमानेंट कर देना चाहिए। इनको सत्तर सत्तर महीने की सैलरी मिली।
अच्छा चलो लास्ट में आप Lumpy Virus को लेकर कोई सरकार से अपील करना चाहेंगे?
सरकार से ये अपील, देख अपील क्या करनी है वो तो आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ।
ये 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 लें। हम्म।
आज तक कोरोना का नहीं वैक्सीन बन पाई, इधर जिन जिन्होंने दो दो डोज लगाई थी उनकी भी डेथ हो चुकी है। तो मसला ये है कि ये अगर गौ माता है, अगर ये गौ माता है इस लंपी वायरस के अगेंस्ट गवर्नमेंट को जल्दी से कोई सख्त से सख्त एक्शन लेना चाहिए और उसके ऊपर सर्च करना चाहिए बीमारी है क्या, और ट्रीटमेंट जल्द से जल्द शुरू करना चाहिए। लेकिन अच्छी बात है एनिमल हस्बेंड्री के जो डायरेक्टर साहब हैं उन्होंने गाँव गाँव में एक टीम भेज दी हुई है, ड्यूटी लगा चुके हैं, वो ज़्यादा लोगों को जागरूक कर रहे हैं, लेकिन उनकी जो मेडिसिन है वो इस पर असर नहीं कर रही है। तो उसके लिए भी इनको देखना चाहिए कोई ऐसा क्या करना है। अब वो वही जानेंगे, इतनी नॉलेज तो हमें है नहीं, लेकिन थोड़ा सा गवर्नर साहब अगर एक दिन में सिर्फ दस मिनट भी गौ माता के प्रति जागे ना, तो सर मैं कहता हूँ क्या मंदिरों के शहर में ना गाय माता की बल्ले बल्ले हो जाएगी।
चलो शुक्रिया।
Thank you.
तो ये कौशल शर्मा थे जो हमें काफ़ी अच्छी जानकारी गाय के बारे में दे रहे थे। और जब भी कोई पशु तस्करी का मामला होता है ये ज़रूर सामने आते हैं, लेकिन आज गाय बीमार है, पशु बीमार हैं, Lumpy Virus से ग्रस्त हैं और इस वायरस की वैक्सीन अभी तक नहीं मिली है। और ज़रूर एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो हरकत में ज़रूर आई थी। हमारी खबर के बाद लोगों को जागरूक भी किया जा रहा है, लेकिन अभी भी इस वायरस की मेडिसिन नहीं बन पाई है, नहीं मिल पा रही है और बीमार ज़्यादातर जो गाय हैं, पशु हैं, ज़्यादातर यहाँ पर बीमार ही हैं और ये बढ़ता ही जा रहा है। बाकी इस खबर के ऊपर आप अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर रखें और देखते रहें Dainik State Samachar. मुझे और मेरे सहयोगी को दें इजाज़त। नमस्कार।